हेलो, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार, केम छो, खम्मा खणी, जय श्री कृष्णा, सब कुछ बोल दिया मैंने आप लोगों को, ठीक है। चलो तो आपके jeetu bhaiya फिर से आ गए हैं आप लोगों के लिए एक और नया लेसन लेकर के आपके अपने चैनल learn and share पे। और हम बात कर रहे हैं चैप्टर नंबर 6 के बारे में, कार्य ऊर्जा एवं शक्ति। इसमें से कार्य ऊर्जा वाला पार्ट हम खत्म कर चुके हैं और आज फाइनली हम इसके अंदर शक्ति वाला पार्ट स्टार्ट करेंगे। बट वो स्टार्ट करने से पहले हमने लास्ट क्लास में स्प्रिंग जो एक नया टॉपिक था बिल्कुल आप लोगों के लिए वो पढ़ा, उसके ऊपर NCERT में दो न्यूमेरिकल दे रखे हैं। तो सबसे पहले अपन वो NCERT के दो न्यूमेरिकल करेंगे, उसके बाद आगे प्रोसीड करेंगे, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं पहली स्लाइड से। और पहली ये स्लाइड आपको जीत रहे हैं आपके jeetu bhaiya बॉडी शॉडी बना रहे हैं, ऑल्दो मेरी इतनी बॉडी नहीं है, ठीक है, बस ये तो वैसे बना लिया मैंने ना खुद को बस फील कराने के लिए, हाँ भाई मेरी बॉडी वॉडी कभी आ सकती है, ठीक है। तो ये फील वील कराने के लिए मैंने डाल दिया है। और बाकी फॉर्मूले से सब फेमिलियर हो गए, नाइन्थ क्लास में सबने पढ़ा होगा, P बराबर W बटा T, ठीक है। कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, फील नहीं आता लेकिन, ठीक है, वो भी पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले उसके कुछ न्यूमेरिकल। ये रहा आज का पहला न्यूमेरिकल हमारा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, और बहुत इजी लेवल का क्वेश्चन है। अब क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन करने से पहले आपको थोड़ा सा मैं रिकॉल करा दूं, हमने लास्ट क्लास में क्या क्या पढ़ा था। हमने कार्य पढ़ा था स्प्रिंग की वजह से माइनस का के एक्स। अच्छा, ये कार्य कौन कर रहा था? कंजर्वेटिव फोर्स, यानी संरक्षी बल, यानी स्प्रिंग, तो एफ एस का मान था। लेकिन अगर मैं बाहर से कार्य करूंगा तो वो कार्य कितना हो जाएगा, F A is equals to plus का के ए, ठीक है। इसकी एनर्जी हमारे पास आई थी पोटेंशियल एनर्जी U half K X square, ठीक है, ये हमने पढ़ा था, ये हमने लास्ट क्लास में खत्म किया था। इसके अलावा कुछ चीज हमारे आज और भी यूज आएगी, जैसे कि जो संरक्षी बल कार्य करता है वो गतिज ऊर्जा में ऋणात्मक के बराबर होता है। इसके अलावा हम कार्य ऊर्जा प्रमेय का उपयोग करेंगे, जिसके अनुसार जो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन होता है वो किए गए कार्य के बराबर होता है। कौन काम कौन करता है? काम करता है हमारा कंजर्वेटिव फोर्स, यानी जो हमारा कंजर्वेटिव फोर्स जो वर्क डन करेगा, संरक्षी बल जो कार्य करेगा उसके बराबर होगा, ठीक है। ये सारी चीजें हमारे आज यूज आने वाली है, जो हमने कहीं ना कहीं पहले के वीडियोस में देखी हुई है। तो जो बच्चे डायरेक्टली इस वीडियो पे स्विच कर गए हैं कि भाई बीच के छोड़ देते हैं, उन लोगों को परेशानी आ सकती है, क्योंकि स्टार्टिंग के सारी काफ़ी सारी चीज़ों का अपन यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। चलो आप वीडियो को पॉज करिए, आराम से क्वेश्चन पढ़िए, ठीक है। आपके विजुअलाइजेशन के लिए हमने कारवार और स्प्रिंग विस्प्रिंग बनानी है ताकि आपको थोड़ा क्वेश्चन विजुअलाइज भी हो जाए।
चलो आई होप आप लोगों ने ट्राई व्राई कर लिया होगा पॉज वॉज करके। चलो मैं पढ़ देता हूँ क्वेश्चन क्या है। कार दुर्घटना को दिखाने के लिए मोटर कार निर्माता विभिन्न स्प्रिंग नियतांकों के स्प्रिंग का फ्रेम चढ़ाकर चलती हुई कारों के संबंध का अध्ययन करते हैं। ठीक है, देखो क्या होता है, जब कार किसी चीज से जाके भिड़ती है, ठीक है, तो वो कितना शॉक जो है, कितना शॉक एब्जॉर्ब कर सकती है। होता ना भाई, कार चलते चलते आज टक्कर खा गई, न्यूज़पेपर में ऐसी खबरें आती रहती है। तो कार निर्माता जो होता है ना, जो मैन्युफैक्चर करती है, जो कंपनीज कार वगैरह, वो क्या करते हैं, उनकी टेस्ट ड्राइव करते हैं। हर चीज़ की टेस्टिंग होती है, उसके व्हील से लेकर के कि व्हील कितनी चलने के बाद कितना घिस जाएगा, बरसात वाला रोड होगा तो कैसे जाएगा, मतलब कोई भी नई कार बनानी होती है ना, तो उसकी डिज़ाइनिंग टीम अलग बैठती है, सारी डिज़ाइनिंग विजाइनिंग होती है, सारी चीज़ों की टेस्टिंग होती है, जब जाके उसका मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होता है, और मैन्युफैक्चरिंग के बाद भी उसकी टेस्टिंग होती है। ठीक है, उस पर लिखा होता है ना ओके ओके ऐसा कुछ। ठीक है, तो इसी तरीके से कोई कार निर्माता कंपनी है भाई, और वो इसके देखना चाहते हैं कि भाई कितना शॉक ये एब्जॉर्ब कर सकते हैं ना, कितना झटका झेल सकती है, तो उसके लिए उन्होंने स्प्रिंग का यूज करा। ठीक है, वो वैसी बात है, असली कार को भिड़ाएंगे तो बेचारी टूट फूट जाएगी, तो कितना ये झेल सकती है उसके लिए इन्होंने आगे क्या कर दिया, एक स्प्रिंग लगा दी। ठीक है, तो हमें पता चल जाएगा कि कितने वेग से कार आए या क्या कितने वेग से कार को आना चाहिए, ताकि वो एक पर्टिकुलर शॉक को क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर सके, पर्टिकुलर झटके को झेल सके। ठीक है, तो ऐसा ही कुछ इन्होंने करा है। तो मान लीजिए कि किसी प्रतीकात्मक अनुरूपण में, मतलब डेमोन्स्ट्रेशन हम कर रहे हैं उसका, में 1000 किलो द्रव्यमान की कार, नॉर्मल सा रेट है, 1000 किलो की हमारी कार है, एक चिकनी सड़क पर, मस्त, बिल्कुल हम मान के चल रहे हैं बिल्कुल मस्त चिकनी हो रखी है फर्श, जैसे बरसातों में होता है ना आइडल केस, बरसातों में फर्श बिल्कुल मतलब रोड बिल्कुल चिकनी हो जाती है, बहुत आराम से हमारी गाड़ी फिसल जाती है। तो वही उन्होंने ऐसा कुछ केस माना है, यानी हमारे केस में फ्रिक्शन जीरो है, ऐसा कहने का मतलब है। उस पर वो 18 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। तो हमें यहाँ पे अभी तक तीन चीजें समझ आई। पहला तो कार का द्रव्यमान जो कि 1000 किलो है, दूसरा उसका वेग जो कि 18 किलोमीटर प्रति घंटा है, जिसे हम पाँच बट्टा अट्ठारह से गुणा करके मीटर प्रति सेकंड में परिवर्तित कर लेंगे, और तीसरी चीज वो एक फ्रिक्शनलेस सरफेस पे, मतलब मस्त चिकनी सड़क पे चल रही है। उसके बाद चलते हुए किसी क्षैतिज फ्रेम पर चढ़ाए गए स्प्रिंग से जाके टकराती है, और जिसमें स्प्रिंग का नियतांक ये है, तो स्प्रिंग कितनी ज्यादा संपीड़ित हो जाएगी, कितनी कंप्रेस हो जाएगी स्प्रिंग, वो अपने को निकालना है। ठीक है, तो देखो आसान चीज है, कोई मुश्किल काम नहीं है यहाँ पे, बहुत ईजीली हो जाएगा। भाई कार आ रही है तो कार के पास कौन सी ऊर्जा है, कार के पास है गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, वो जाके स्प्रिंग से टकराई। तो जब वो कंप्रेस करने की कोशिश करेगी, स्प्रिंग को दबाने की कोशिश करेगी, तो कहीं ना कहीं उसकी गतिज ऊर्जा स्प्रिंग के अंदर स्थितिज ऊर्जा के रूप में ट्रांसफर हो जाएगी। तो कार की गतिज ऊर्जा अपनी गतिज ऊर्जा किसको दे देगी, स्प्रिंग को दे देगी। दोनों पूरे के पूरे एक सिस्टम बन जाएंगे ना, कार से चिपक गई जाके, ठीक है। तो अब ये अपनी एनर्जी जो है काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा, वो इसको दे देगी। तो सिंपल सा लॉजिक, हमें इसकी गतिज ऊर्जा को इसकी स्थितिज ऊर्जा के बराबर रखना है, खत्म, आसान सा, आसान सी चीज है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो हम डेटा लिख देते हैं। कार का द्रव्यमान कितना है, 1000 किलो। दूसरी चीज, कार का प्रारंभिक वेग कितना है, कार का प्रारंभिक वेग है 18 किलोमीटर प्रति घंटा। इसको मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करते हैं, पाँच बट्टा अट्ठारह से गुणा करते हैं। जो बच्चे नहीं जानते पाँच बट्टा अट्ठारह से क्यों करते हैं, पुराने वीडियो देखो, मैंने बता रखा है वहां पे, ठीक है। इसके बाद हमें स्प्रिंग नियतांक दे रखा है, मतलब के। तो देखो के की वैल्यू कितनी ज्यादा, मतलब काफी हार्ड स्प्रिंग उन्होंने यूज करी है। ऑब्वियस सी बात है, इतनी हल्की सी स्प्रिंग तो यूज करेंगे नहीं, बेचारी पिचक जाएगी पूरी, है ना। तो ये काफी हार्ड सी स्प्रिंग इन्होंने यूज करी है और ये न्यूटन प्रति मीटर इसका यूनिट। अच्छा, एक चीज मैं आपको लास्ट क्लास में बताना भूल गया, स्प्रिंग नियतांक का, अ, जो मात्रक होता है वो क्या होता है, सिंपल है वैसे तो, कई बच्चों ने निकाल ही लिया होगा खुद से। अगर मैं F बराबर के एक्स फॉर्मूला यूज करूं, माइनस नहीं लगा रहा मैं, तो ऐसे के किसके बराबर आ जाता है, F बटा एक्स के। X का क्या हो जाएगा, न्यूटन, और इसका मीटर, तो इसका मात्रक आ गया न्यूटन प्रति मीटर, ठीक है। वो यहाँ पे इन लोगों ने मात्रक लिखा हुआ भी। तो जैसा हमने बोला कि कार के पास जो गतिज ऊर्जा है वो उस स्प्रिंग की स्थितिज ऊर्जा में जाके स्टोर हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं जब कार बिल्कुल उसको कंप्रेस कर देगी तो कार रुक जाएगी, मतलब कार का अंतिम वेग क्या हो गया, जीरो। कार का अंतिम वेग क्या हो गया, जीरो, ठीक है। तो कार की जो भी गतिज ऊर्जा है वो सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से आएगी, या गतिज ऊर्जा में जो परिवर्तन है वो किसके बराबर आएगा, उसके अंदर जो एनर्जी स्टोर हुई है, जो उसके अंदर ऊर्जा वो हुई है, स्टोर हुई है, हमारी स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी में की फॉर्म में स्टोर हो गई, ठीक है ना, उसकी स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो गई। चाहिए तो अपन यू भी लिख सकते हैं, चलो स्टार्टिंग से यू ही लिखते आ रहे हैं तो यू लिख देते हैं। ओहो, रब हो गया क्या, चलो कोई बात नहीं, वहां पे लिख देते हैं। तो हमारी गतिज ऊर्जा में परिवर्तन स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होगा, ठीक है। यहाँ आप ऐसा बोल सकते हो, कार्य ऊर्जा प्रमेय के अनुसार किया गया कार्य जो है वो, अ, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर है, और वो जो कार्य है वो कहीं ना कहीं किसके बराबर होगा, स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन के। तो इनडायरेक्टली हमारे पास फॉर्मूला आ गया। हमने बोला काइनेटिक एनर्जी में जो परिवर्तन आया है, गतिज ऊर्जा में जो परिवर्तन आया है, वो कंजर्वेटिव फोर्स ने जितना वर्क डन किया, यानी हमारे संरक्षी बलों ने जितना कार्य किया उसके बराबर है, और अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला ये इसके नेगेटिव के बराबर है, किसकी, गतिज ऊर्जा के नेगेटिव के, ठीक है। चलो हम गतिज ऊर्जा में नेगेटिव के बराबर लिख देते हैं।
ठीक है, ये फॉर्मूला हमारे पास ऐसे आ गया। आई होप ये सबको समझ आया होगा। ये कार्य ऊर्जा प्रमेय से आया और ये हमारा आ, हमने जो स्थित ऊर्जा और हमने पढ़ा था ना संरक्षी बलों में जो वो था रिलेशन, उससे आया। ठीक है, चलो तो डब्ल्यू एस का मतलब स्प्रिंग ने जितना कार्य किया या कंजर्वेटिव फोर्स ने जितना कार्य किया। तो देखो भाई सिंपल सा logic, half m v square minus u square बराबर माइनस का half k x two minus x one, ठीक है, एक्स टू का स्क्वायर माइनस एक्स वन का स्क्वायर। वैसे नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ना। देखो हाफ से तो पूरा पूरा हाफ मर गया, एम कितना है एक हजार किलो, वस्तु का अंतिम वेग जीरो, वस्तु का प्रारंभिक वेग पांच मीटर प्रति सेकेंड, पांच का वर्ग बराबर नेगेटिव स्प्रिंग नियतांक हमारा कितना है छह पॉइंट दो पांच इंटू दस की घात तीन, छह पॉइंट दो पांच गुणा दस की घात तीन, ठीक है। एक्स टू, एक्स टू हमें पता नहीं है, वो कितना कंप्रेस हुआ हमें नहीं पता, और प्रारंभ में कितना कंप्रेस था जीरो, है ना, प्रारंभ में मस्त स्प्रिंग अपनी साम्यावस्था में थी, ठीक है। तो प्रारंभ में उसमें कोई भी ना तो खींची हुई थी ना ही तो उसको अपन ने कंप्रेस किया हुआ था। अब बस सॉल्व कर दो। देखो ये देखो एक हजार गुणा ये हो गया पच्चीस, माइनस के साइन को आगे ले आते हैं, बराबर माइनस का छः पॉइंट दो पाँच, चाहिए तो पॉइंट हटा के नीचे लिखो सौ गुणा दस की घात तीन और ये एक्स टू का स्क्वायर, ठीक है। नहीं माइनस से आपका माइनस मर गया। देखो दस की घात तीन का मतलब एक हजार है, तो जब आप इसको यहाँ पे लेके जाओगे, या मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक क्या बता रखी है भाई, ऊपर से ऊपर कट जाता है, तो ये भाई साहब इन भाई साहब को काट देंगे, ठीक है। और देखो ये कट रहे हैं, पच्चीस से कम पच्चीस दूनी पचास और पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और ये पच्चीस चौक सौ, ठीक है। अब तो आसान सी कैलकुलेशन है। <laughs> वैसे तो ये भी दोनों कट गया, देखो ये पच्चीस से पच्चीस मर गया, ये चार भाई साहब आए इधर, चार बराबर आया हमारे पास एक्स टू का वर्ग। अच्छा जिसको ऐसी कैलकुलेशन नहीं आती वो सिंपल 625 को डिवाइड में लेके जाना, 100 को गुणा में लेके जाना, ये दस की घात तीन को डिवाइड में लेके जाना और नॉर्मल तरीके से सॉल्व कर देना, ठीक है। और तो यहाँ से एक्स टू का मान कितना है हमारे पास दो, प्लस माइनस दो आएगा, लेकिन क्योंकि वो कंप्रेस हो रही है तो हम प्लस दो मान के चल लेते हैं, ठीक है। तो उसमें जो कंप्रेशन आएगा वो अधिकतम कंप्रेशन कितना आया, इतनी वो कंप्रेस हो जाएगी, इतनी वो संपीड़ित हो जाएगी, दो मीटर तक वो संपीड़ित होगा। मतलब इतना भयंकर झटका लगा कार में कि वो स्प्रिंग जिसका खुद का स्प्रिंग नियतांक 6.25 गुणा दस की घात तीन मतलब 6250 न्यूटन प्रति मीटर है, वो इतनी कंप्रेस हो गई। मतलब उसको कंप्रेस करने के लिए ये 6250 क्या बता रहा है कि उसको कंप्रेस करने के लिए, एक मीटर कंप्रेस करने के लिए 6250 न्यूटन का बल लगाना पड़ रहा है। समझो, थोड़ा फील करो इस चीज को कि भाई 6.25 गुणा 10 की घात 3 का क्या मतलब है न्यूटन प्रति मीटर का, कि 6250 न्यूटन प्रति मीटर, ऐसा लिख सकते हैं हम इसे। इतना बल लगाना पड़ेगा, 6250 न्यूटन का बल लगाना पड़ेगा उस स्प्रिंग को 1 मीटर तक कंप्रेस करने के लिए। तो अगर मैं आपसे पूछ लूं कि कितना बल लगाया, तो यहाँ से आप ओरली उत्तर दे सकते हो, इसका डबल कर दो यार, ठीक है, आंसर आ जाएगा। तो 12500 न्यूटन का बल उसने लगाया होगा, इतना भयंकर मतलब गाड़ी ने झटका उसको मारा होगा, जब जाके स्प्रिंग जाके पूरी कंप्रेस हो गई होगी, ठीक है। 1000 किलो की गाड़ी है यार। तो आई होप सबको बात कहानी क्लियर हो गई होगी। चलो, तो ये तो थोड़ा एक्स्ट्रा ज्ञान था जो आपका शायद समझ आ गया होगा। अभी चलते हैं इसी के नेक्स्ट पार्ट पे। इसी का एक भाई बंधु लगोलग क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, बस क्वेश्चन में थोड़ी सी कैलकुलेशन बुक में देख के आप ना थोड़ा घबरा जाओ, है ना, बहुत भारी सी कैलकुलेशन है, भारी नहीं, बहुत आसान है, हम आसानी से करेंगे कैलकुलेशन। तो देखो क्या बोल रहे हैं अपने को कि उदाहरण 6.8 जो अपन ने पहले पढ़ा था में घर्षण गुणांक का मान 0.5 लेकर कमानी में अधिकतम संपीड़न ज्ञात कीजिए। तो पहले तो हमने आइडल केस माना था, हमने बोला था सड़क पे कोई फ्रिक्शन नहीं है, सड़क फ्रिक्शनलेस है, घर्षणहीन है। लेकिन वास्तव में ऐसा तो होता नहीं है, सड़क पे कोई ना कोई घर्षण तो होता ही है। तो उन्होंने इस बार घर्षण गुणांक यानी म्यू का मान अपने को कितना दे दिया है, पॉइंट फाइव, जीरो पॉइंट फाइव। तो इस बार बस घर्षण और लगने लग जाएगा 0.5 न्यूटन, 0.5 का, ठीक है। यानी अगर कार आगे जाना चाहती किसी ना किसी वेग से, ठीक है, तो कहीं ना कहीं उसको पीछे की तरफ घर्षण धकेलने की कोशिश कर रहा है, उसकी गति का विरोध कर रहा है, है ना, उसको पीछे ले जाने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है। और घर्षण का मान हम जानते हैं किसके बराबर होता है, म्यू, और इस पे जो नॉर्मल लग रहा है। अब इसका नॉर्मल निकालना मुश्किल तो है ही नहीं, क्योंकि गाड़ी तो मस्त सीधी सीधी चल रही है, इंक्लाइन नहीं है, ऐसे नहीं जा रही, ऐसे नहीं जा रही, वो तो ऐसे जा रही है। तो सिंपल ये नॉर्मल जो किसने लगाया, धरती माता ने, क्योंकि इसके टायर जो थे वो किसके कांटेक्ट में, धरती माता के, और इस पे गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है एम जी नीचे, तो यहाँ से सीधा सीधा रिलेशन आया एन बराबर एम जी, ठीक है। तो यानी घर्षण का मान कितना आ गया हमारे पास, 0.5 गुणा एम जी, ठीक है। जी हम 10 ले लेते हैं, 0.5 गुणा 1000 और गुणा दस, ये पॉइंट हटाया, दस लगाया, दस से दस कैंसिल हो गया, घर्षण बल कितना आ गया, पाँच हजार न्यूटन। वैसे देखा जाए ना तो इस क्वेश्चन को डायरेक्टली किया जा सकता है ना, कोई मुश्किल काम नहीं है, फिर हम प्रॉपर तरीके से चलेंगे। अच्छा अब समझिए क्या कहानी चल रही है। कहानी ये चल रही है कि भाई ये स्प्रिंग आगे की, मतलब ये गाड़ी आगे की तरफ जाना चाहती है किसी ना किसी वेग से, घर्षण उसको पीछे खींच रहा है और एक गाड़ी क्या कर रही है, स्प्रिंग को दबा रही है। तो यहाँ पे दो अलग अलग काम हो रहे हैं, ठीक है। कौन कौन से दो काम हो रहे हैं? पहली बात तो इस गाड़ी का जो क्या बोलते हैं गतिज ऊर्जा, उसमें कमी आ रही है और वो इसकी स्थितिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है, जो अपन ने पहले पढ़ा था। लेकिन यहाँ पे हमारी स्प्रिंग जो सॉरी हमारी ये जो बल है कौन सा, घर्षण बल, इसने भी कुछ ना कुछ कार्य करा, इसने भी कुछ ना कुछ कार्य करा है और वो कार्य जो है वो हमें निकालना पड़ेगा किसने कितना काम किया। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अपन जो हमारी कार्य ऊर्जा जो प्रमेय थी कि जो किया गया कार्य होता है, कौन करता काम, हमारे कंजर्वेटिव फोर्सेस, ठीक है, वो जो भी कार्य करेगा वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होगा। उस रूल का अपन यहाँ पे यूज करेंगे। देखो रूल क्या बोलता है, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन किए गए कार्य के बराबर होता है, ठीक है, ओके। अब ये जो कार्य है वो कंजर्वेटिव फोर्स फील भी कर सकता है, नॉन कंजर्वेटिव, हमने सिर्फ कंजर्वेटिव के लिए पढ़ा। तो देखो पहले गतिज ऊर्जा क्या कितनी थी, पहले गतिज ऊर्जा में परिवर्तन निकाल लेते हैं। पहले गतिज ऊर्जा कितनी थी, पहले गतिज ऊर्जा थी मतलब final minus initial, K F minus K I. तो जब गाड़ी रुक गई तुम्हारी तो अंतिम गतिज ऊर्जा हो गई जीरो, जैसे हमने पहले भी किया था, देखो ये किया ना, ये रहा है ना, पहले गाड़ी रुक गई, फाइनल माइनस इनिशियल। तो चाहो तो अलग अलग करके लिख लो, चाहो तो कैसे भी कर लो, ठीक है, तुम्हारी इच्छा। Minus half M U square, ठीक है, या जैसे पहले लिखा था ना हाफ एम बार, वैसे भी लिख सकते हैं। इसके बाद जो कार्य है, वर्क डन है, उसके बारे में अपन बात करते हैं। अभी देखो जो किया गया कार्य है हमारे अकॉर्डिंग, मतलब हमने नहीं करा है, उस कंजर्वेटिव फील्ड ने करा, तो उसके द्वारा जो किया गया कार्य है उसने दो काम करे। पहला तो स्प्रिंग को कंप्रेस करा, ठीक है, स्प्रिंग को कंप्रेस करा, और दूसरा उसने गाड़ी को पीछे खींचने की कोशिश करी। अब ध्यान से सुनना, कौन कौन काम कर रहा है हमारी, एक तो ये फ्रिक्शन फोर्स जो इधर की तरफ काम करेगी, और दूसरी बात जब हम स्प्रिंग को आगे दबाने की कोशिश करते हैं तो स्प्रिंग कहां पे काम करती है, पीछे, ठीक है ना, उसकी एनर्जी अपोजिट डायरेक्शन में स्टोर होती है। तो ये भी नेगेटिव, और इसने जो इसके अंदर जो एनर्जी स्टोर हुई वो भी नेगेटिव होगी। देखो पहले भी तो ये लगाया था अपन ने, देखो एनर्जी नेगेटिव रखी थी ना अपन ने, ये देखो। तो इस बार जब अपन कार्य के बारे में बात करेंगे तो कार्य में हम लिखेंगे, एक तो लिखेंगे माइनस का हाफ के एक्स स्क्वायर, ये स्प्रिंग ने जो काम किया वो है, और माइनस हमारा जो फ्रिक्शन फोर्स ने काम किया, वो फ्रिक्शन फोर्स ने कितना काम किया, घर्षण बल ने, इतना तो बल लगा, और विस्थापन कितना हुआ, एक्स। भाई जैसे ही कार इसके कांटेक्ट में आई, इसने कंप्रेस करा स्प्रिंग को एस से, तो गाड़ी उस पर्टिकुलर टाइम में कितनी दूरी तक चली, एस। मान लो टायर यहां से यहां तक चले, ठीक है ना, यहां से यहां तक चले और स्प्रिंग यहाँ पे थोड़ी सी कंप्रेस हो गई हमारी, ये कंप्रेस होके सपोज मान लो यहाँ पे आ गई। थोड़ा यहाँ पे विजुअलाइज करके बताते हैं हम। देखो ये कार थी तुम्हारी, अभी मान लो स्प्रिंग के कॉन्टैक्ट में जस्ट आई है, ये स्प्रिंग के कॉन्टैक्ट में आई। अब जैसी कार आगे बढ़ी, मान लो थोड़ा सा सिचुएशन ऐसी आ गई, कार थोड़ा सा आगे चली गई है, कंप्रेस हो गई, ठीक है। तो देखो ये रही कार, तो देखो मान लो कार हमारी आग एक्स दूरी आगे चली गई और स्प्रिंग भी हमारी एक्स दूरी, एक्स जो है हमारी वो स्प्रिंग कंप्रेस हो गई है। ये जो कंप्रेशन इसमें आया ना वो भी कितना है, एक्स ही है, थोड़ा इधर उधर बन गया है, समझना, ये दोनों एक्स सेम ही है। जितनी स्प्रिंग कंप्रेस हुई उतना ही कार चली है। तो यानी कार जो हमारा घर्षण बल है उसने कितना काम किया, एफ इंटू एक्स, विपरीत दिशा में इसलिए नेगेटिव लगा दिया, विपरीत दिशा में इसलिए नेगेटिव लगा दिया। कितना फ्रिक्शन लग रहा था, एफ, और चली कितनी, एक्स, तो एफ इंटू एक्स। चलो आई होप इतनी बात सबको समझ आई होगी। बस इसी का अपन यूज करने वाले हैं, इसको सबको रब करो। चलो देखो तो हम क्या बोल रहे हैं, इसको डाल दो इक्वेशन नंबर वन, इसको डाल दो इक्वेशन नंबर टू। देखो समीकरण एक व दो से, ठीक है, समीकरण एक और दो क्या बोलता अभी, माइनस का हाफ एम यू स्क्वायर बराबर माइनस का हाफ के एक्स स्क्वायर माइनस का एफ एक्स, ठीक है। अब देखो इन दोनों में से माइनस कॉमन आ रहा है, ये एक माइनस से साइनस के मार को मार देगा, ठीक है, टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे उसके, प्लस का एफ एक्स और माइनस का हाफ एम यू स्क्वायर, ये इससे मर गया, ये इससे मर गया। तो देखो हमें क्या मिला, हाफ एम यू स्क्वायर बराबर half K X square plus F X, ठीक है। अब देखो एम यू स्क्वायर की वैल्यू बार बार कैलकुलेट नहीं करनी, ये हमारे पास कैलकुलेटेड है, लिखनी पड़ेगी, हमने तो काट पीट दिया इसको, ठीक है। चलो लिख देते हैं, ठीक है। देखो half as it is, M कितना है एक हज़ार और वेग है पाँच का स्क्वायर बराबर हाफ के एक्स स्क्वायर। तो हाफ के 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 कितना था, अच्छा सिक्स पॉइंट टू फाइव गुणा दस की घात तीन प्लस एफ एक्स। कई बच्चे तो इस क्वेश्चन का कैलकुलेशन देख के घबरा जाते हैं। तो ये पाँच हज़ार और एम।
प्लस पाँच हजार, ठीक है, ऐसा कुछ। तो ये हमारी सारी लंबी चौड़ी कहानी, बहुत ही खतरनाक सी इक्वेशन आपको दिख रही है। चलो इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखो सबसे पहले तो इस दो का अपन मामला हटाते हैं, ठीक है। अभी दो में देखो यहाँ पे दो आ रहा है, यहाँ पे दो आ रहा है, यहाँ पे भाई साहब नहीं आ रहा। तो एलसीएम लेके दो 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 का एलसीएम लेके इसका और इसका दो इसको दे देते हैं, ठीक है। या चलो पहले कर लेते हैं यार, फिर दो का भी कुछ करेंगे। चलो पहले लिख लेते हैं सब। तो ये पच्चीस माइनस इसका देखो बराबर ये छः पॉइंट दो पाँच का पॉइंट आप हटाओ, नीचे सौ लगाओ, इसको लिखो दस, खोल के लिख दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच हजार एक्स। तो ये सौ तो सौ से मर गया, ठीक है। अभी कुछ और तो हो नहीं पाएगा, सो हम क्या करें, हम क्या करें, नहीं इसको काटेंगे नहीं, अपन दो एलसीएम लेके इसको देंगे ना। तो देखो ये दो ये दो इसके पास चला जाएगा। अगर हम दो यहाँ से बाहर लें, देखो अगर मैं दो यहाँ से एक बटा दो वहां पे भेजूं तो इससे गुणा हो जाएगा, इसको मार देगा, इससे गुणा हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आ रहा है पच्चीस हजार बराबर छः हजार दो सौ पचास एक्स स्क्वायर प्लस दस हजार। ये लंबी चौड़ी सी टर्म हो गई है। अब हम क्या करें, अब कुछ नहीं, हम देखो कॉमन शॉमन जो लिख रहा है ना वो ले लेते हैं। पहले तो इन भाई सबको उधर ले जाते हैं, छः हज़ार दो सौ पचास एक्स स्क्वायर प्लस दस हज़ार एक्स माइनस पच्चीस हज़ार। देख के घबराने की ज़रूरत नहीं है। पहले तो देखो एक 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 जीरो लेकर के हटा दो, है ना, एक जीरो लेकर के अपन हटा देते हैं। फिर देखो ये भी पच्चीस से जा रहा है, ये भी पच्चीस से जा रहा है, और ये भाई सबसे पच्चीस से जा रहे हैं, तो पच्चीस पच्चीस हम में से कॉमन ले लो, तो ये पच्चीस और एक जीरो भी लिया अपन ने, तो ये हो गया एक दो पाँच एक्स स्क्वायर प्लस एक जीरो लिया था एक हज़ार बना था, पच्चीस चौक सौ और ये चालीस एक्स माइनस एक जीरो लिया पच्चीस लिया सौ आ गया। अभी देखो वापस पच्चीस आ रहा है, इसमें से भी पच्चीस, अच्छा नहीं अब आया, इसमें से पाँच आएगा, इसमें से पाँच आएगा, इसमें से भी पाँच आएगा, इतनी भी वो नहीं करेंगे हम, तो पाँच तो आ रहा है कम से कम। तो ये हो गया पच्चीस एक्स स्क्वायर, पाँच अट्ठे चालीस और ये बीस। तो हम एक बहुत ही छोटी सी इक्वेशन पे फाइनली पहुंच गए। NCERT में देखोगे तो ऐसा कुछ भी नहीं है, उसने तो डायरेक्ट ही कैलकुलेशन कर दी, तो बच्चा देख के वैसे घबरा जाता है, ठीक है। बेसिक सी कैलकुलेशन है नाइन्थ टेंथ लेवल की, वो बहुत बड़ी कैलकुलेशन नहीं है। तो ये भाई साहब तो जीरो नहीं हो सकते, तो नहीं भाई साहब को जीरो होना पड़ेगा।
ये आई हमारे पास द्विघात समीकरण। अब इस द्विघात समीकरण के गलती से भी आप टुकड़े करने की कोशिश मत करना क्योंकि नहीं होंगे, मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको जो द्विघात समीकरण का फॉर्मूला था ना, श्रीधराचार्य सूत्र, वो लगा देना, ठीक है। चलो लगा के मैं आपको बता देता हूँ। पच्चीस एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस बीस बराबर जीरो, देखो यही है, ठीक है। अभी ओहो साइन की गड़बड़ कर दी मैंने, ठीक है, ये सब कहानी है। तो अब देखो ए का मान कितना पच्चीस, बी का मान कितना आठ, सी का मान कितना माइनस बी। फॉर्मूला क्या था, minus B plus minus B square minus four A C upon two A. I hope ये तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि सबने टेंथ में पढ़ा होगा। तो ये हो गया माइनस का आठ प्लस माइनस आठ का स्क्वायर चौंसठ माइनस चार ए पच्चीस और बी माइनस बीस और बटा दो इंटू पच्चीस, ठीक है, बस ऑलमोस्ट हो गया। ये आठ प्लस माइनस चौंसठ प्लस पच्चीस चौक सौ, सौ इंटू दो मतलब बीस, मतलब करोगे तो दो हजार और ये बटा पचास। एग्जाम नहीं है, इतना लिख के छोड़ देना। अच्छा यहाँ पे माइनस का साइन नहीं आएगा क्योंकि माइनस माइनस नहीं हो सकता ना, हम एक्स का मान निकाल रहे हैं। मैं इसे क्या निकाल रहे हैं, एक्स, मतलब कितना वो विस्थापित हुआ। तो अब कोई एग्जाम में ज़्यादा श्रद्धा ना हो करने की, तो इतना सा हम लिख के छोड़ देंगे, ठीक है। ज़्यादा है तो आप इसका रूट शूट ले लो, आपका होमवर्क है ये, रूट लेके आप सॉल्व करके बताओगे कि आपका उत्तर कितना आया, ठीक है। चलो तो यहाँ तक अपन ने न्यूमेरिकल भी समझ लिए किस तरीके से डील करना अपने को, कहाँ हमें कार्य ऊर्जा प्रमेय लगाना है, कहाँ हमें आ, क्या बोलते हैं सन, जो ऊर्जा संरक्षण का नियम है वो लगाना है। इसमें हमने जैसे कार्य ऊर्जा प्रमेय लगाई, ठीक है, ये कार्य ऊर्जा प्रमेय लगाई, ये रही, ठीक है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में दोनों को मिक्स किया था हमने, ये कार्य हमने पहले बोला कि ये जो है इसके नेगेटिव के बराबर है, तो हमने कैसे बोला ये, क्योंकि ऊर्जा कुल ऊर्जा संरक्षित है, ठीक है। अब आप देखोगे ना तो एक्चुअली इसमें कुल ऊर्जा संरक्षित है, ऐसे भी आप देख सकते हो इसको। ओके चलो तो ये हमारा हो गया। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ रहे हैं, वो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा शक्ति। तो फील नहीं आता सर, पढ़ा तो है हमने कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। देखो मैंने तो डेफिनेशन ये लिखी आगे, वो पढ़ेंगे अपन, उससे पहले देखो समझने की कोशिश करते हैं, फील करने की कोशिश करते हैं। तो ये स्टेयर है, सीढ़ी है ना, और ये हमारे दो बच्चे हैं, एक का नाम है चुन्नू और इसका नाम है
मिंकी। तो मिंकी आज बलून लेके आई है चुन्नू को चुप वो करने के लिए, है ना, जलाने के लिए।
तो जो मिंकी है वो चुन्नू को डराने के लिए आज बलून लेके है ना। तो मिंकी जो बोली
मैं ऊपर पहले पहुंचूंगी,
चुन्नू बोले नहीं पहले मैं पहुंचूंगा। तो देखो इसके लिए हमने एक टाइमर भी लगा दिया दोनों के लिए, दोनों को सेम स्टेयर पे चढ़ना। अब चुन्नू जो है ना गौर से मस्त खाना पीना खा के आया ना, ऐसा एकदम मतलब अभी अभी खाना खाया उसने और मस्त खाना वाना खा के आया, तो थोड़ा उसका पेट ना हैवी हैवी सा हो रहा है। तो अभी चुन्नू ने उसको मिंकी को चुनौती दे तो दी, लेकिन मम्मी ने जबरदस्ती ठूस ठूस के खाना खिला दिया, बेटा और खा ले और खा ले, अच्छी सी सब्जी बनी थी, ठूस के खा के आ गया। अभी उसका पेट बहुत मतलब ऐसा बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है, अभी उसका पेट भर चुका है। तो वो ऊपर चढ़ता है, ऊपर चढ़ता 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 चढ़ता, पर क्या करे बहुत ज़्यादा खा लिया, बहुत धीरे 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 ऊपर तक पहुंचता है। तो पहुंचते पहुंचते उसने दो मिनट ले लिए। पर हमारी मिंकी तो समझदार थी, उसने बोला हमें चुन्नू को हमें वो तो देनी है, है ना, पराजित तो करना उसको, हराना तो है ही। तो मिंकी फटाफट से भाग के और ऊपर चली जाती है और मिंकी डेढ़ मिनट में ऊपर पहुंच जाती है, है ना। हमारी चुन्नू को दो मिनट लग गए। टाइमर हमने लगा रखा था कि भाई कोई चीटिंग नहीं करे, तो चीटिंग नहीं करे गेम में, इसलिए हमने पहले टाइमर लगाया था। चुन्नू ने दो मिनट लिए और हमारी मिंकी ने डेढ़ मिनट में ऊपर पहुंच गई मिंकी, है ना, डेढ़ मिनट में मिंकी ऊपर पहुंच गई। तो अब समस्या क्या है? समस्या यह है कि देखो दोनों जो हैं उन्होंने कितना कार्य किया है, जितनी उनके अंदर ऊर्जा आई यानी एमजीएच। देखो ना एक स्टेयर की हाइट जो है, इन सीढ़ियों की हाइट धरातल से कितनी है, एमजीएच, मतलब दोनों ने एमजीएच काम किया, ये भी एमजीएच काम करके आया, ये भी एमजीएच काम करके आया। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं किसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है, है ना, कौन ज़्यादा पावरफुल है ना, किसकी मतलब ज़्यादा शक्ति किसकी है। अब टर्म यहीं से निकल गई शक्ति। साइंटिस्टों ने ऐसा सोचा यार दो चीज़ें तो एक जितना काम कर लेती है, मतलब एक फास्ट करती है एक स्लो करती है, अब हम क्या करें, फंस गए। तो उन्होंने एक नई क्वांटिटी चार्ज कर दी। क्वांटिटी का नाम क्या था? शक्ति, पावर। कार्य करने की दर का क्या मतलब है कि कोई चीज कितना जल्दी काम करती है और कोई चीज कितना लेट काम करती है। तो हमारे चुन्नू ने बहुत खाना खाने के बाद ऊपर दो मिनट लगाए और मिंकी ने फटाफट से दौड़ते हुए डेढ़ मिनट लगाए, है ना। तो यहाँ पे जो मिंकी है वो हार मतलब जीत गई और हमारा चुन्नू जो है वो हार गया। तो उन्होंने काम सेम किया लेकिन शक्ति मिंकी की ज्यादा थी। शक्ति मतलब उसके कार्य करने की दर, मतलब उसने उसकी जो एफिशिएंसी थी वो काफी ज्यादा थी। बेसिकली शक्ति अपने को क्या बताता है? एफिशिएंसी, कितनी क्षमता है आप में कार्य करने की, कितनी जल्दी आप काम कर लेते हो। जैसे सब मैराथन में दौड़ रहे हैं, सबको सेम लंबाई तक दौड़ना है, लेकिन फर्स्ट तो वही आता है जो सबसे कम टाइम लेता है। क्यों? क्योंकि उसकी शक्ति ज्यादा है, ठीक है। तो यहीं से एक नई टर्म आई हमारे पास जिसे हम बोलते हैं शक्ति। तो देखो शक्ति क्या चीज होती है? शक्ति है हमारी कार्य करने की दर। जहां पे भी ये टर्म आ जाता है ना दर, मतलब टाइम कहाँ चला जाता है, डिवाइड में। मतलब हर चीज को हम किससे मेजर करते हैं, किसको रेफरेंस मान के चलते हैं, समय को, कि कोई चीज समय के सापेक्ष कितनी जल्दी या कितनी स्लो हो रही है। जैसे मिंकी ने जल्दी काम किया तो समय के सापेक्ष उसने जो कार्य किया उसकी दर ज़्यादा थी। जो हमारा चुन्नू था, चुन्नू ही नाम रखा था ना मैंने, हाँ चुन्नू ही नाम रखा था, तो जो चुन्नू है इसने समय के सापेक्ष थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लिया, तो इसके कार्य करने की दर थोड़ी स्लो है, यानी इसकी शक्ति थोड़ी स्लो है। तो हमने एक नई टर्म जो ईजाद की है उसकी डेफिनेशन क्या है, किसी भी वस्तु के कार्य करने की दर, ठीक है, मतलब वो कितना जल्दी काम कर लेती है। ओके, अब देखिए इसमें क्या लिखा है, शक्ति में हम बल द्वारा किए गए कार्य के साथ साथ समय को भी सम्मिलित करते हैं, जो हमने बोल दिया। इसके अलावा हो सकता है दो अलग अलग सिस्टम्स हैं, जैसे मैं मैं भाग रहा हूँ, मैं एक सिस्टम हूँ, मैं थोड़ा मोटा हुआ ना और मेरे से कम कम दौड़ा जाता है, और मैंने राहुल सर को भगा दिया, राहुल सर मस्त फुर्तीले वो भाग के मेरे से पहले चले गए, आगे चले गए, ठीक है, तो उनकी शक्ति ज़्यादा। तो दो निकाय हैं, दोनों ने सेम काम किया, मैंने भी राहुल सर ने भी सेम दूरी तय करी, लेकिन फिर भी उनकी शक्ति ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि वो पहले पहुंच गए। तो हो सकता है दो अलग अलग निकाय हैं, सेम काम कर रहे हो, लेकिन टाइम अलग अलग लें, तो उनकी शक्ति अलग अलग होगी। ये एक अदिश राशि है, ये एक सदिश राशि कभी नहीं हो सकती, क्योंकि शक्ति की कोई दिशा नहीं होती। अब ऐसे थोड़ा ना बोलूंगा कि राहुल सर जो राहुल सर ने आज काम किया तो उनकी शक्ति पॉजिटिव है, कल काम करेंगे तो उनकी शक्ति और पॉजिटिव हो जाएगी, और बीते हुए कल में काम करेंगे तो उनकी शक्ति नेगेटिव हो जाएगी। कोई डायरेक्शन नहीं होती ना। यहाँ पे भी शक्ति पॉजिटिव है, यहाँ पे भी शक्ति पॉजिटिव है, चाहे इस दिशा में जाएंगे तो भी शक्ति पॉजिटिव, इस दिशा में जाएंगे तो भी शक्ति पॉजिटिव, मतलब उसको कोई डायरेक्शन से लेना नहीं है, इसलिए अदिश राशि हो गई। अब अलग अलग तरीके की शक्तियाँ अपने को पढ़नी है। जैसे अपन ने आ, वो भी पढ़ी थी, चाल भी पढ़ी थी, तो हमने सबसे पहले औसत चाल पढ़ी, फिर हमने तात्क्षणिक चाल पढ़ी। तो यहाँ पे भी हमारे पास पहले औसत शक्ति आएगी। जब हम औसत शक्ति के बारे में बात करें, जैसे कोई वस्तु है वो अलग अलग काम कर रही है, जैसे मेरे को यहाँ से स्टेशन जाना है, ठीक है ना, कभी मेरी स्पीड ज़्यादा थी, कभी स्लो हुई, कभी ज़्यादा हुई, कभी स्लो हुई, तो मैं थोड़ी ना बोलूँगा कि कभी मेरी स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट मेरी शक्ति बहुत ज़्यादा थी, फिर मेरी शक्ति नीचे चली गई, फिर मेरी शक्ति ऊपर चली गई, फिर नीचे चली गई, फिर ऊपर चली गई। मैं ऐसे अपनी शक्ति नहीं बताऊंगा, मैं सबका क्या निकालूंगा, एवरेज। जैसे वेलोसिटी का निकालते थे या स्पीड का निकालते थे, वेग और चाल का, वैसे हम शक्ति का भी औसत निकाल सकते हैं। तो सिंपल सा फॉर्मूला है, पावर शक्ति को पी से बताते हैं, तो पावर बराबर किया गया कार्य या कार्य में परिवर्तन अपॉन समय। क्योंकि हम एवरेज की बात कर रहे हैं इसलिए पी के नीचे क्या लगेंगे, एवरेज। तो बचपन से यानी नाइन्थ क्लास से जो आपने फॉर्मूला पढ़ा है वो किसका है, एवरेज पावर का, ठीक है। किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आपने कितना काम किया, तो ये हमारी एवरेज पावर हो गई।
एक और पावर है, जैसे वहाँ पे तात्क्षणिक हमारी वेग होता था, तात्क्षणिक चाल होता था, तात्क्षणिक त्वरण होता था, ऐसे तात्क्षणिक हमारी शक्ति हो गई, इंस्टेंटेनियस पावर हो गई कि भाई वस्तु काम कर रही। मैंने आपसे पूछा फिफ्थ सेकेंड में उसकी क्या शक्ति थी, तो आपने बोला सर ये तो तात्क्षणिक शक्ति है। तो उस केस में हम सब जानते हैं कि भाई पावर को हम कैसे लिखेंगे, हमारा समय बहुत छोटा है तो हम डेल डब्ल्यू बटा डेल टी में लिखेंगे, डेल टी जो है वो टेंड्स टू जीरो है, ठीक है। तो इसे हम लिख सकते हैं डी डब्ल्यू बटा डी टी, ठीक है, सिंपल सी चीज। तो डी डब्ल्यू बटा डी टी जो हमने लिखा है ये हमारी होगी तात्क्षणिक शक्ति, ठीक है ना, तात्क्षणिक शक्ति। लेकिन ये जो फॉर्मूला है इसको आगे और डिराइव करना है, देखते हैं कैसे होगा डिराइव। हम सब जानते हैं W किसके बराबर होगा, F vector dot S vector, तो लिख देते हैं वहां पे। तो देखो पावर बराबर D F vector dot S vector. तो जनरली जो भी वस्तुएं काम करती हैं उनके ऊपर लगने वाला बल चेंज नहीं होता, ठीक है, उनके ऊपर लगने वाला बल चेंज नहीं होता। तो अगर बल नियत है, हम क्या मान के चल रहे हैं यहाँ पे हमारा बल क्या है, नियत है, ये टाइम के साथ चेंज नहीं हो रहा है, नियत है, कांस्टेंट है। तो अगर ये कांस्टेंट है तो हम बाहर बल को बाहर फेंक सकते हैं, वेक्टर नहीं हटेगा, ध्यान से सुन लेना, वेक्टर आप अपनी इच्छा से नहीं हटा सकते। हमने बस हमारा जो बल था ना उसको बाहर फेंक दिया। पर मान लो ऐसा हो जाता कि बल भी परिवर्तित होता तो फिर हम प्रोडक्ट रूल लगाते, जैसे हमने न्यूटन की गति के द्वितीय नियम में लगाए थे एम और वी के साथ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम बल नियत मान के चल रहे हैं। अब ये क्या आ गया, विस्थापन में परिवर्तन की दर, तो वेग होता है। तो देखो ds वेक्टर बटा dt किसके बराबर आ गया, v वेक्टर के, तो ये आ गया हमारे पास वेग, ठीक है। तो देखो फॉर्मूला क्या बना, पावर बराबर F vector dot V vector. एक और नया फॉर्मूला, या इसे हम क्या लिख सकते हैं, P बराबर F V cos theta, P बराबर एफ वी कॉस थीटा। अब आपसे मैं पूछूं कि आपकी जो शक्ति है वो कब अधिकतम होगी, सोचो सोचो सोचो, शक्ति कब अधिकतम होगी, चलो मैं बता देता हूं, सिर्फ कॉस थीटा का मान एक होगा। भाई इसमें जो क्वांटिटी परेशान कर रही है वो है कॉस थीटा, तो अगर कॉस थीटा का मान एक हो जाए तो शक्ति अधिकतम हो जाएगी। तो कॉस थीटा का मान एक कब होगा, जब थीटा का मान जीरो डिग्री हो। तो जब थीटा का मान जीरो डिग्री हो जाएगा, कॉस जीरो कितना हो जाएगा, एक, तो शक्ति क्या हो जाएगी अधिकतम, वो एफ पी के बराबर।
ये हमारा एक नया फॉर्मूला, मतलब अधिकतम शक्ति का फॉर्मूला आ गया, ठीक है। तो ये सारी कहानी शक्ति के बारे में थी। अब हम क्या निकालने वाले हैं, शक्ति का मात्रक और उसकी विमा। बहुत आसान चीज है ना, हम पहले भी निकाल चुके हैं, पर फॉर्मेलिटी के लिए वापस निकाल रहे हैं ना। तो देखो पावर बराबर हमने जनरल फॉर्मूला पढ़ा डी डब्ल्यू बटा डी टी। देखो डी डब्ल्यू यानी कार्य क्या होता है, जूल, और ये सेकंड, तो मात्रक क्या है इसका, जूल सेकंड इनवर्स, ठीक है। एक इसका ऐसा ही मात्रक सबने पढ़ा भी होगा कहीं ना कहीं, वॉट, जिसको हम किससे लिखते हैं, स्मॉल डब्ल्यू से, कैपिटल डब्ल्यू नहीं, कैपिटल डब्ल्यू तो कार्य होता है, स्मॉल डब्ल्यू, ठीक है। तो ये हमारा डब्ल्यू हो गया इसका मात्रक, ऐसा ही मात्रक। इसके अलावा इसकी विमा देख लेते हैं, तो विमा भी आसान ही है। देखो विमा देखो, कार्य की क्या थी, कार्य बल इंटू विस्थापन के बराबर है और समय समय है। तो हो गया हमारे पास M one L one T minus two. अभी बहुत सारे बच्चे चिल्ला चिल्ला के बोलेंगे सर हमें कार्य की विमा भी आती है, तो वो यूज कर लो यार, क्या फर्क पड़ना है। और ये हमारे पास टी वन, ये देखो M one L two T minus three, ये ऊपर जाके हो गया माइनस एक। देखो एल और एल भाई थे एक साथ आ गए, और ये टी ऊपर गया तो माइनस दो और एक माइनस तीन, तो ये आ गया इसकी विमा। इसका एक और मात्रक हम कई बार यूज करते हैं, वो कौन सा होता है हमारा, किलोवाट। किलोवाट के डब्ल्यू, किलोवाट एक हजार वॉट, या जैसे हम लिख सकते हैं दस की घात तीन वोल्ट, ठीक है। ये हमारा, ये इसका एक और मात्रक हो गया, ठीक है। इसके अलावा अगर आप इसका सीजीएस मात्रक मेरे से पूछ लो तो कुछ नहीं है, कार्य का क्या था, अर्ग, इसका सेकंड, तो अर्ग प्रति सेकंड, तो लिखना चाहो तो लिख लो कि इसका सीजीएस मात्रक क्या है, अर्ग बटा समय, या सॉरी अर्ग बटा सेकंड, इसका सीजीएस मात्रक है, ठीक है। वैल्यू निकालनी है, सिंपल है, एक जूल में दस की घात सात अर्ग होते हैं तो दस की घात सात अर्ग प्रति सेकंड आ जाएंगे, ठीक है। तो आप चाहो तो निकाल सकते हो, इससे कोई इतना काम का नहीं है। एक लास्ट हमारी चीज आज की और बच गई है, वो है ये, इसके बारे में बड़ा आपने सुना होगा, Horsepower, जिसको इंग्लिश में हिंदी में बोलते हैं अश्व शक्ति। तो ये अश्व शक्ति का नाम घोड़े से ही आया है, ठीक है ना। बड़ा आ, वो लगता है कि सर क्या बोलते हैं, घोड़े किसी चीज़ को खींच रहे हैं क्या, तो है ऐसा ही है कुछ, ठीक है, कि एक घोड़ा जो है वो किसी 550 ये एल बी एस मात्रक है, ये भी द्रव्यमान का मात्रक है ना, एलबीएस लेप्स के अंदर इसका मान हमने लिया है। अगर ऊंचाई एक फीट हो, सब एफपीएस में चल रहा है ना, ये स्टैंडर्ड है, हमने कुछ नहीं बनाया इसमें। तो अगर 550 लेप्स की कोई वस्तु ऊपर उठाया जा रहा है एक फीट की ऊंचाई से एक सेकंड में, तो उस केस में किया गया जो भी कार्य है उसकी वजह से जो शक्ति आई, क्योंकि हमें समय तो दे रखा है, तो उसका मान किसके बराबर आएगा, एक Horsepower यानी 746 वोल्ट, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं। ठीक है, ये एक Horsepower की वैल्यू है। एक घोड़ा है मान लो, प्रिडिक्ट कर लो, है ना, और घोड़ा भाग रहा है, घिरनी से एक चीज़ लटका रखी है और उस वस्तु को ऊपर खींच रहा है, है ना, गुरुत्वाकर्षण बल उसको नीचे खींचना चाहता है पर आप उसको ऊपर खींच रहे हो। तो आपने उसको एक फीट तक उठाया, 505 एलबीएस उसका वेट है, सॉरी द्रव्यमान है, और एक सेकंड में आपने उठा लिया। तो यानी आपने, आपने आपके पास जो शक्ति है वो एक घोड़े के बराबर है, यानी एक Horsepower के बराबर। घोड़े के यहाँ पे ऐसा कुछ लॉजिक नहीं है, बस हम बोलते हैं वन Horsepower अगर ऐसा हो तो। ठीक है, आई होप सबको ये बात क्लियर हो गई होगी। चलो बच्चों, तो इस वीडियो के लिए, इस लेसन के लिए इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो एज यूजुअल आप कमेंट के अंदर प्रॉब्लम पूछ सकते हो। तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। कोई भी, अ, समस्या हो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है। और अगर आपने अभी तक भी हमारे कोर्स में एनरोल नहीं करा है तो उसमें भी जाके आप फटाफट से एनरोल कर दो। बहुत सारी आपको उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मिल रही हैं यार। हमने अलग से सेक्शन बना दिया एनडीए जेई, उसके लिए हम बनाने वाले हैं, मतलब उसमें नीट वीट के क्वेश्चन डालेंगे। ठीक है, संडे के अंदर आप फेस टू फेस बात कर सकते हो। तो वो भी अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो अभी तक फटाफट जाके कर लो। चलो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर देना, नहीं तो मैं अंदर आके कूट दूंगा सबको। ठीक है, तो वो भी ज़रूर से कर देना। चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। Bye bye to all of you.